हेलो फ्रेंड वेल्कम बैक तो मैं चैनल और मैं हूँ आपकी निशी और आज मैं आपको दिखाने वाली हूँ अरूर वस्तभंदार के दो और सूट्स और इससे पहले मेरी जो वीडियो थी अरूर वस्तभंदार पार्ट फोर उसमें मैंने आपको दो गाउंस दिखाए थी जो कि अनारकली गाउंस थे एक परपल गाउंस था एंड एक पिंक कलर का गाउंस था एंड बहुत ही सुंदर गाउंस से यह पार्टी वेयर गाउंस थे जिनने आप अपने सगाई में इंगेजमेंट में या किसी दूसरी की शादी पार्टी में भी पहन सकते थे तो आज इसी स्रीज को आगे बढ़ाते हैं और मैं आज आपको दो गांग किखाने वाली तो हमारा फर्स्टाउं पूटा फूल जो है इस तरीके से डिजाइन आएगा जो छोटा छोटा फूल जो है सितारा बड़ आपके से यह देखे हैं बहुत ही सुन्दर सा है इसे आप किसी और other dress के साथ भी carry कर सकते हैं बहुत ही प्यारा लगे का बहुत सुन्दर सा है तो मुझे ये पट्टा बहुत पसंद है प्रिकी इसका color ही इतना प्यारा है second जो है वो मैं बात करती हूँ suit की, is crown की जो की बहुत ही प्यारा है इस वीडियो जब मैं खुद अपने आपको इंप्रोडूस कर रही हूँ इस वीडियो मैं तो कि इससे पहले मैं अभी तक आपके सामने नहीं आई हूँ तो प्लीज मेरे इस effort को प्लीज सफोर्ट सरूरूर करियेगा करी जिसे मैं आगे सामने आके वीडियो मैं बना शुकूँ तो यह देखे इस तरीके से जो है यह पाउन है एंड इसका नेक है यह जो है बैक नेक है यह जो ड्रेस है वो मुझे विंटर मां पहनना था इसलिए मैंने फूल इसकी लैंद जहने दी थी कि मैंने कटनी कर आया था अधरवाइस मैं जो है कम ही यूज करती हूं लेंथ वैसे फिर भी मैंना इसको फुल लेंथ की जगर थ्री फॉर्थ लेंथ ही रखी दी एंड ये देखिए कि पूरे मैं ही फिनिश है इस तरीखे से फिर के से याइन काफी स्हक छॲूं था थेॹार इंड ली आधा धा अंकि माने एपन ली ब्ली म Leyא था तैंधामजन का इस तरी तो इसमें डिजांग आए गa कहीं कहीं पे फोड़ी से दु dressed धागे इसमें से निकल गये पर मैंकि मैं जब पहना तो मैंने जो पनगन पेहने हुए थे पैंगल्स पेहने थे ऊसका थोड़ा सा जो एकका निकला हुआ हम यह दिखिए यह इसका जो है स्टाइप से डिजाइन है यह और जो वाइन कलर वाला गाउन था यह मैंने बहुत अलग-अलग टाइंड पर लिये थे लेकिन दौनों कर जो design है something थोड़ा design different है और pattern जो है full work वाला वो same ही है and मैंने पहले ये वाला लिया था then मैंने wine color लिया था and मुझे इतना pretty लगा कि मैंने दौनों ही रखे यह देखे and पूरा full जो है इसका design देखे and बहुत ही प्यारा and pretty design है इसका आप देख सकते है and कि इसका pretty है इसका total देखे बहुत है designs इसका बहुत ही pretty है बैक देखे तो यह हो गया हमारा teal cleaning gown and आपको कैसा लगा है इसका जरूर करें comment box में और जो opinion है आपको कौन सा गाउन सबसे ज़्यादा अच्छा next हमारा जो gown है वो यह black color का gown है and यह बहुत ही सुन्दर सी इसमें finishing दी हुई है जो की बहुत ही अलग सा design है इसका इसमें कोई work नहीं है and net में ही कुछ अलग से self में design दिया हुआ and यह इसका दुपट्टा है लेकिन इसका दुपट्टा जो है मैं इसके साथ use नहीं करती हूँ दुपट्टा प्यारा दुपट्टा है लेकिन इसमें जो की golden work है वो मुझे इसके साथ थोड़ा सा unmatch लगता है लेकिन क्योंकि मुझे black color की rays रही थी एक party function मा पानने के लिए जो इसकी तीन black gown something तो इसलिए मैंने यह खरीदा था जो इसके साथ दुपट्टा है वो full net का है जिसे मैं other suits के साथ use करती हूँ एंड बहुत ही इसकी जो net है quality बहुत अच्छी है बहुत soft net है एंड यह golden कुर्टे के साथ मैं red suits के साथ मैं बहुत ही क्यारा लगता है तो दुपट्टे तो सभी colors के आपके पास होने ही चाहिए जो कि आप use करें यह देखिए एंड next album बात करते हैं इस gown की एंड इसमें भी काफी सारी जो है layers भी हुए है इसको price है 8000 यह इस तरीके से full gown है इसकी जो sleeves है वो 3-4 sleeves ही रखी है हमने and actually 3-4 से थोड़ी सी जादा ही है and यह winters के लिए बहुत अच्छा है कि आपको sweaters नहीं पहनना है cardigans कुछ नहीं carry करना है क्योंकि थोड़ा से style खराब हो जाता है अगर आपको छूपर से पहनते हो इस तरह की heavy dresses पर तो यह जो gowns है वो आपको सड़गी से थोड़ा से थोड़ा से बचाएगा and ठंट से बचाएगा and आपको style भी खराब नहीं होगा तो यह देखिए कपी heavy gown है full and आप इसे इंडियन और वस्टन तोनों ही तरीके से पहन सकते है मैंने इसे दोना तरीके से पहना हुआ है जब मैंने इसे western तरीके से पहना था तो यहां पर मैंने एक बैल चैदी कर दी थी flowers वाली जो इसे western लोग दे रही थी and जब मैंने इसे Indian तरीके से पहना था देव थान के बाद से तो यह सभी जो है शादी के परपस के लिए वैडिंग्स के लिए कापी अच्छी एंड सुद्रगाउं से ही रिखिये अच्छी बाद है तो यह सब सबस अच्छी बाद है इसमें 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 एक राव लाइट है और क्योंकि इसमें कोई भी वर्क नहीं है यह सेल्फ आप्रे में ही फ़ाब्रिक में ही जो है इसका डिजाइन इस दिया हुए यह दिखिए, इस तरीके से फुल गाउन है, और बहुत ही फित्टी है, और कापी फ्रिल है, बहुत संदा लगता है पहलने के बाद में है, बहुत संदा लगता है, यह सारे गाउन्स तो मेरे बैक एंट्रेंड गाउन तरीके से फुल जो है, तो अपको इस सब कैसे लगे एक पर जरूरर है, और वीडियो को मेरे लाफ्स तक जरूरर देखिए, क्योंकि इस सभी के लुक्स जो है, मैं फुल लुक्स एंड पास से व् पास से अब इसका फुल व्यू देख सकते हैं कि इतना प्यारा सा इसका टेक्श्यर है, फैबरिक का एंड बहुत ही कम्फटेबल है यह एंड विंटर में तो आप बहुत ही कम्फटेबल रहता है कि आपको ठंडी नहीं लगती है, इसके साथ यह दो दुपट्टे आप्श इसका बहुत ही प्यारा है तो यह के साथ बहुत ही अच्छा जा रहा है और ब्लैक गाउन के साथ आप कोई साथ भी कलर जो है वह यूज कर सकते हैं प्रिटी ही लगेगा एंड इसमें जो डाक कलर होते हैं रैड कलर है डाक पिंग कलर है कोई सा भी आपका हैवी दुपट् जो की मैं आपको दिखा रही हूँ और मैं ऐसे यूज नहीं करती हूँ इसके साथ मैं मुझे इसके साथ थोड़ा डाक कलर अच्छा लगता है तो आज की वीडियो आपको मेरी कैसी लगी पसंद आईए तो प्लीस मेरे चानल को सब्सक्राइब जरूर करें वीडियो को ला वीडियो को जरूर देखें मैं एक्शली यूटूब पे न्यू कॉंटेंट क्रियेटर हूँ तो थोड़ी सी प्लीस सपोर्ट करें और प्लीस मेरी हैल्प करें जसे कि मैं अपने चैनल की ग्रोथ कर सकूं और आपके लिए अच्छे-च्छी नहीं नहीं वीडियो बना के ला सकूं सो गाइस अभी तक के लिए बाबाई एंड नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं एक न्यू कंटेंट के साथ मैं अब तक आप इस वीडियो को लास तक देखें एंज्जय करें आपको कौन सा गाउं ज्यादा पसंद आया एंड पार्ट फॉर एंड पार्ट फाइव में जो चार गाउंस मैंने आपको दिखाए हैं कौन से गाउंस आपको ज्यादा अच्छे लगें वो मुझे जरूर बताएं कमेंड करें थेंक्यू बाबाई टेक क्या